तो मेरी विचार से हमारे जो सिस्टम है वही कौल्टी है हम अपने रिप्रेजनेटेटिटिव चुनते हैं other government कॉर्म करते हैं अपने government स capable भॉपर्मेंट व हम लों होए भी वत स्थियूशन होँ पड़ा रहा है तो हमें अच्छे टीचर चाहीए अच्छा इंफाइष चाहीं गौवर्मेंट के जो एनॉंस्मेंट की जाती है पॉल्सी की यह तरह की यह ज़ना है उस यह ज़नाओं का पॉलिटी से क्या रिलेशन है कोई नहीं जो और हर गार जिन का सब की इमान सिक्ता रहाती है कि हम अपने से अच्छा बेटर एजुकेशन पॉलिटी एजुकेशन पॉलिक का और गार आजियन का रास्ता देता है प्राइविट शेक्रता का इसको उसके उसके उदिन पर दिन पढ़ रहे जाया कि सब लोगों को वालिटी के लिए रेश्में को चाहिए वो देखते है क्वालिटी का बीट है यह साँ टाइम है कि वाई अमको खाना प्री मि जाएगा आपको पुक्स मिल जाएगा, इड्रेस मिल जाएगा, इससे उस्ता लाइप तो नहीं बनेगा। प्राइबीट सेक्टर की सिछा जो एड्यूकेशन हो पॉसली स्वभाविक है। वहां गवर्मेंट की कोई फ़ंड कोई सबसेडी नहीं है। सब खर्चें के फीस से ही करना है। फीस मतलब हायर साइट रहाएगा। और हाइड चाहरत हरो नहीं के कोऊलरइट सेक्टर को बिजिनेश था है। महां तक कॉमेर्सियल वीडिच्टूर है। वह एक तरह से अपना इंवेशमेंट कर रहे है। तो अपना बिजिनस भी देखते हैं कि लिखना इंवेशमेंट कर रहा है। तो हम हमारी अर्णिक होगी हमारी प्रॉफिट किया हो गुवर्मेंट जिस्टे नहीं कि किसी दूसरे फंड से हमाँ सब्सेटी जो है डेपसिट हो तो यहां तो देखना है कि हमने कितना लगाया एक हम सीधे क्लियर कट मतले कामर्सी लेटी चोट है कि क्या बिल्टे पड़ेगा तब ही पेरेंट्स उसको बियर कर रहे हैं प्रीफर कर रहे हैं कि वुद्धे बच्चे के भविश्क का सवाल है जाने पर लगता है कि हमारे बच्चे का भविश्क तरह बजाएगा तब आएगा कि हमेरे भाइख करना पड़ेगा प्रीष करना पड़ेगा और तब होगा जब लोगों में अवरनेश आएगा अगार्जियन जब अपने गॉब्मेंट्स अपने इलेक्टेट गोड्स यापने रिप्रेजेंट्स